नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel easy math by Jeevan Sharma में। दोस्तों आज का अपना जो चैप्टर है वो कक्षा 10वीं के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज हम पढ़ेंगे दोस्तों निर्देशांक ज्यामिति के अंदर कोई भी अगर चतुर्भुज का प्रकार पूछा जाए कि भाई ये दी गई एक आकृति है और इसमें कौन सा चतुर्भुज हो सकता है, उसकी हम जांच किस प्रकार से करेंगे या उस चतुर्भुज के प्रकार का हम किस प्रकार से पता लगाएंगे, वो आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर दबा लें, ताकि जब भी इस प्रकार के इंटरेस्टिंग वीडियो हम आगे लाते रहें तो उसका नोटिफिकेशन है वो आपको मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये चैप्टर और मिलते हैं वीडियो के अंत में। दोस्तों निर्देशांक ज्यामिति के अंदर आज हम पढ़ेंगे चतुर्भुजों के प्रकार। इससे पहले जो हमारी वीडियो आई थी उसकी हम लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहे हैं, वहां हम आपके लिए लेकर आए थे त्रिभुजों के प्रकार किस प्रकार से ज्ञात करते हैं। तो निर्देशांक ज्यामिति के अंदर ध्यान रखिएगा, यदि किसी त्रिभुज या चतुर्भुज का प्रयोग प्रकार यदि पूछा जाए, प्रकार पूछा जाए, तो वहां आपको दूरी सूत्र का प्रयोग करना है। दूरी सूत्र भी हम पहले ला चुके हैं और यहां भी पढ़ेंगे कि भाई ये दूरी सूत्र आखिर क्या होता है। ठीक है, दूरी सूत्र से क्या है कि हम इनकी भुजाओं को ज्ञात कर सकते हैं, क्योंकि प्रत्येक जो भुजा है वो दो शीर्षों को मिलाती है और जो शीर्ष होते हैं या जो बिंदु होते हैं उनके बीच की जो दूरी है वही उनकी भुजा होती है। तो यहां पे चार चतुर्भुजों के आपको प्रकार नजर आ रहे हैं, इन चारों में हम भुजाएं ज्ञात करेंगे और किस प्रकार से हमें पता चलेगा कि कौन सा है, यानी चतुर्भुज का है कौन सा प्रकार बन सकता है। ठीक है, त्रिभुजों के प्रकार में यह देखा था कि भाई दूरी सूत्र का प्रयोग करके तीन भुजाएं ज्ञात करेंगे। अब तीनों में से यदि तीनों की तीनों भुजाएं बराबर आई तो वो समबाहु त्रिभुज होता है, यदि दो भुजाएं बराबर आई तो समद्विबाहु त्रिभुज होता है, और कोई भी भुजा यदि बराबर नहीं आई, तीनों अलग अलग आई तो वो विषमबाहु त्रिभुज होता है। चतुर्भुजों में क्या होता है ध्यान रखिएगा दोस्तों कि आयत जो है वो इस प्रकार से होता है। भाई आयत कहते किसे हैं, तो हमें यह पता है कि भाई ऐसा चतुर्भुज जिसकी सम्मुख भुजाएं यानी आमने सामने की जो भुजाएं हैं वो समान हो और प्रत्येक कोण समकोण हो, उसे आयत कहते हैं। हम ये जानते हैं दोस्तों। ठीक है, जो चतुर्भुज सम्मुख भुजाएं बराबर और प्रत्येक कोण समकोण। तो यहां ध्यान रखिएगा निर्देशांक ज्यामिति में हम केवल भुजाएं ज्ञात कर सकते हैं लेकिन कोण ज्ञात नहीं कर सकते, ये ध्यान रखिएगा। हमें पता है कि भाई कोण समकोण होता है किसमें, आयत में, लेकिन यहां पे हम कोण ज्ञात नहीं कर सकते। तो कैसे ज्ञात करें कि वो आयत है, क्योंकि ध्यान रखिएगा आयत में जब हम दूरी सूत्र का प्रयोग करके चारों भुजाएं ज्ञात करेंगे तो ये और ये भुजा समान आएगी, मतलब सम्मुख भुजाएं बराबर होती है, इसमें भी सम्मुख भुजाएं वापस बराबर होती है। ध्यान रखिएगा आयत में केवल जो सम्मुख भुजाएं हैं वही बराबर होती है। आयत की तरह समांतर चतुर्भुज, ध्यान रखिएगा आयत में और समांतर चतुर्भुज में भी आमने सामने की भुजाएं बराबर होती है। अब मान लीजिए कि हमने निर्देशांक ज्यामिति में दूरी सूत्र का प्रयोग करके हमने क्या किया, किसी चतुर्भुज की चारों भुजाएं ज्ञात कर ली। चारों भुजाएं ज्ञात करने के बाद क्या देखा कि सम्मुख भुजाएं हैं वो बराबर है। तो अगर सम्मुख भुजाएं इस प्रकार से बराबर है तो वो आयत भी हो सकता है, वो समांतर चतुर्भुज भी हो सकता है। ध्यान रखिएगा, जब भी आप इस प्रकार से चारों भुजाएं ज्ञात करोगे, यदि सम्मुख भुजाएं बराबर है तो वो आयत भी हो सकता है और समांतर चतुर्भुज भी हो सकता है। ऐसा नहीं लिखना है कि हमने भुजाएं चारों भुजाएं ज्ञात की दूरी सूत्र के प्रयोग से, फिर आमने सामने की भुजाएं बराबर हो गई, हमने लिख दिया ये आयत हो गया। नहीं भैया, ये आयत भी हो सकता है, ये समांतर चतुर्भुज भी हो सकता है। ठीक है, बढ़ते हैं आगे की तरफ। वर्ग और समचतुर्भुज में क्या होता है, यदि हमने चारों भुजाएं ज्ञात की और मान लीजिए चारों की चारों यदि बराबर आ जाए, ध्यान रखिएगा, यदि चारों की चारों भुजाएं बराबर आ गई तो ये समझ लो कि आयत नहीं है, समांतर चतुर्भुज नहीं है, वो वर्ग भी हो सकता है और ये समचतुर्भुज भी हो सकता है। ध्यान रखिएगा, चारों भुजाएं बराबर तो ये दोनों, अगर सम्मुख भुजाएं समान तो ये दोनों। लेकिन हमें तो दो नहीं चाहिए भाई, हमें तो ये बताना है कि वो आयत है या समांतर चतुर्भुज है, वर्ग है या समचतुर्भुज है। मतलब चारों में से हमें ये नहीं चाहिए कि उत्तर के अंदर दो लिख देंगे, नहीं, हमें तो एक ही आकृति चाहिए। तो आप क्या करोगे, तो ध्यान रखिएगा, भुजाओं के साथ साथ हमें एक विकर्ण भी ज्ञात करना पड़ेगा, क्योंकि कोण तो ज्ञात कर नहीं सकते। कोण अगर ज्ञात कर सकते होते, अगर हम निर्देशांक ज्यामिति में अगर हम कोणों को ज्ञात कर पाते तो क्या होता कि इसमें भी कोण ज्ञात कर लेते, प्रत्येक कोण समकोण हो जाता। इसमें कोण ज्ञात कर लेते, प्रत्येक कोण समकोण होना जरूरी नहीं है, यानी समकोण से ज्यादा भी हो सकता है, समकोण से कम भी हो सकता है। तो अगर समकोण आ गए तो हम आयत कह देंगे, समकोण नहीं आया हम समांतर चतुर्भुज कह देंगे। लेकिन निर्देशांक ज्यामिति में हम कोण ज्ञात नहीं कर सकते हैं, लेकिन दूरी सूत्र के प्रयोग से जिस तरह से हमने भुजाएं ज्ञात की उसी प्रकार से ये विकर्ण भी ज्ञात कर लेंगे और ये विकर्ण भी ज्ञात कर लेंगे। अब इसमें देखिए, आयत हमेशा एक सीधी आकृति होती है, इसीलिए ये विकर्ण और ये विकर्ण कैसा है, बराबर। आप खुद देख सकते हो कि सीधी आकृति होने के कारण ना तो ये बड़ा है और ना ये विकर्ण छोटा है, दोनों कैसे हैं, समान। अब देखिए, अब इसके अंदर आते हैं हम कि यहां पे देखिए, जैसे जो आयत था सीधा वो थोड़ा क्या हो गया, तिरछा। यानी समांतर चतुर्भुज में ये होता है कि इस आयत की तरह वो सीधा हो सकता है, पर जरूरी नहीं है, इसको तो सीधा ही रहना पड़ेगा आयत को प्रत्येक कोण समकोण होने के लिए। लेकिन यहाँ पे आकृति सीधी तिरछी हो सकती है, इसलिए अब यहाँ पे अगर मैं विकर्णों को देखता हूं तो क्या इसके विकर्णों का समान होना जरूरी है? नहीं। जैसे ही तिरछा हुआ, एक विकर्ण बड़ा तो एक विकर्ण कैसा हो गया, छोटा। अब इन दोनों में कैसा पता चलेगा कि चारों भुजाएं ज्ञात करेंगे, उसके साथ दो विकर्ण भी ज्ञात करेंगे, चारों भुजाएं ज्ञात करेंगे, साथ में दो विकर्ण भी ज्ञात करेंगे। भुजाओं के बारे में समान बात थी कि सम्मुख भुजाएं बराबर, सम्मुख भुजाएं बराबर, लेकिन विकर्णों के बारे में देखिए, विकर्ण बराबर होंगे और विकर्ण बराबर नहीं होंगे। तो जैसे हम करेंगे कि जिसमें सम्मुख भुजाएं बराबर है, विकर्ण भी बराबर है, सीधा लिख दो आयत। सम्मुख भुजाएं भी बराबर है लेकिन विकर्ण बराबर नहीं है, तो वो क्या हो जाएगा, समांतर चतुर्भुज। वर्ग में वही काम अपना, वर्ग देखिए और इसमें देखिए चारों भुजाएं दोनों में क्या है, बराबर, लेकिन इसके विकर्ण बराबर होंगे और इसके विकर्ण बराबर नहीं होंगे, क्योंकि आकृति थोड़ी जैसी तिरछी होगी, उसका एक विकर्ण बड़ा तो एक विकर्ण छोटा हो जाएगा। इसमें सीधी आकृति होने की वजह से ना कोई विकर्ण छोटा ना कोई विकर्ण बड़ा होता है। तो इस प्रकार से हम यहाँ पे दूरी सूत्र का प्रयोग करेंगे, चार भुजाएं और उसके दो विकर्ण ज्ञात करेंगे।
हमें चतुर्भुज का प्रकार मिल जाएगा। वैसे तो और भी चतुर्भुज के प्रकार होते हैं, लेकिन अभी हमारे 10वीं में ध्यान रखिएगा दोस्तों, निर्देशांक ज्यामिति के अंदर चतुर्भुजों के केवल ये चार ही प्रकार पूछे गए हैं। यदि इससे अलग कोई कंडीशन पैदा होती है तो हम वहां लिखेंगे कि यहां कोई विशेष चतुर्भुज नहीं है, मतलब इन चारों में से नहीं है, चारों से कोई अलग हो सकता है, तो हमें वहां पर चतुर्भुज का प्रकार बताने की जरूरत नहीं है दोस्तों। तो चलिए ये पढ़ने के साथ साथ हम शुरू करते हैं आज की हमारी प्रश्नमाला के दो मुख्य प्रश्न, प्रश्न संख्या 5 और 6। तो दोस्तों जैसा कि आपको नजर आ रहा है कि भाई पांचवा जो प्रश्न है वो किसी कक्षा में चार मित्र बिंदुओं ए, बी, सी और डी पर बैठे हुए हैं, जैसा कि आपको है वो आकृति में नजर आ रहा है। चंपा और चमेली उस कक्षा के अंदर आती है और वो क्या करती है, उन दोनों चारों जो मित्र बैठे हैं ए, बी, सी और डी बिंदुओं पर, उनको देखती है और चंपा चमेली से पूछती है कुछ मिनट के बाद, क्या तुम नहीं सोचती हो कि ABCD एक वर्ग है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, इसमें चंपा बोल रही है किससे, चमेली से, कि क्या तुम नहीं सोचती कि ABCD जो यहाँ पे बिंदु बैठे हैं, जो बिंदुओं पर बैठे हैं मित्र, उनसे एक वर्ग बन रहा है। लेकिन चमेली इस बात से सहमत नहीं है। तो अब आपको ये बताना है दूरी सूत्र का प्रयोग करते हुए कि भाई इन दोनों में से कौन सही है, क्योंकि चंपा ये बोल रही है कि ABCD से वर्ग बन रहा है और चमेली इससे सहमत नहीं है, मतलब चमेली ये बोल रही है कि ये वर्ग नहीं है। ठीक है, अब हम बताएंगे कि भाई ये वर्ग है या नहीं। तो यहां पे आपको आकृति के अंदर देखिए, यहां पे आपको चार बिंदु ए, बी, सी और डी नजर आ रहे हैं। अब ये निर्देशांक ज्यामिति से संबंधित है, क्योंकि प्रश्न में लिखा गया है कि दूरी सूत्र का प्रयोग कीजिए। तो सबसे पहले हमारे पास यहां पे जो बिंदु है, ठीक है, आपको जो नजर आ रहे हैं ए बिंदु, ठीक है, उसके हमें क्या चाहिए दोस्तों, निर्देशांक। फिर चाहिए हमें बी के निर्देशांक, फिर सी बिंदु के निर्देशांक और हमें फिर चाहिए डी बिंदु के निर्देशांक। चारों बिंदुओं के निर्देशांक करेंगे तो जैसा हम देख रहे हैं आकृति के अंदर कि भाई ये जो ए बिंदु नजर आ रहा है उसे यहाँ नीचे जो आपको एक्स अक्ष नजर आ रहा है और यहाँ पे जो खड़ा है वो वाई अक्ष, ठीक है। तो नीचे की तरफ एक्स अक्ष से यदि ए का मान और यहाँ से वापस ए की तरफ ले जाए जो मान है तो हम मिल जाएगा कि भाई एक्स का जो मान है वो तो कितना है दोस्तों 3 और वाई का कितना है 4। क्योंकि हमेशा ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये नीचे जो क्षैतिज रेखा है ये एक्स अक्ष है, ये जो ऊर्ध्वाधर रेखा है वो वाई अक्ष है, ठीक है। तो 3, 4 बिंदु ए के निर्देशांक हो जाएंगे। फिर देखिए बिंदु बी के जो निर्देशांक है वो क्या हो जाएंगे दोस्तों 6, 7। हम देख सकते हैं चित्र के अंदर कि भाई बी बिंदु पे एक्स का 6 है और वाई का कितना है दोस्तों 7। वापस देखते हैं हम बिंदु सी, बिंदु सी पे जो मान आ जाएगा दोस्तों वो आ जाएगा कितना 9, 4 और फिर बिंदु जो डी है उसके जो निर्देशांक है दोस्तों वो हो जाएंगे 6, 1। ठीक है, अब ये ले लिया हमने निर्देशांक। अगर प्रश्न में निर्देशांक है तो बड़ी अच्छी बात है, लेकिन यहाँ पे निर्देशांक नहीं थे, यहाँ केवल A B C D बिंदु अंकित किए हुए थे, ग्राफ का पेज था हमारे पास, हमारे पास चित्र था, उससे देख हमने पहले सबसे पहले इनके लिए क्या चारों के निर्देशांक। अब ये चंपा बोल रही है कि इनसे वर्ग बन रहा है। अभी तो हमने देखा कि भाई वर्ग कौन सा होता है या चतुर्भुज कौन सा या किस प्रकार का होता है। उसके लिए हमें क्या करना है दोस्तों, दूरी सूत्र का प्रयोग। तो सबसे पहले लिख देते हैं दूरी सूत्र। दूरी सूत्र यह होता है दोस्तों कि रूट के अंदर क्या करेंगे, x में से घटा लेंगे x, x1 minus x2, फिर इसका करेंगे स्क्वायर, फिर y में से घटा लेंगे y और फिर कर देंगे स्क्वायर। कुछ भी नहीं, x में से x घटा लो, y में से y। अब क्या करेंगे, ये दूरी सूत्र होता किसके लिए है, दो बिंदुओं के बीच की दूरी, और यहां दो बिंदुओं के बीच की जो दूरी है वही चतुर्भुज की कोई ना कोई भुजा बन जाएगी। ठीक है, तो इस भुजा में क्या होगा दोस्तों, जैसे दो बिंदु लेंगे हम, तो इसमें ये रहा x1 और y1, ये रहा x2 और y2। तो x वाले में से x वाला घटा लो, y वाले में से y वाला घटा लो, घटाने के बाद उनका वर्ग कर लो, फिर जोड़ लो, फिर रूट निकाल लो, वही उसकी दूरी यानी भुजा का मान हो जाएगा। यहां पे वर्ग की बात की है, वर्ग मतलब कौन, चतुर्भुज। जब भी चतुर्भुज की बात की जाए पहले चार भुजाएं ज्ञात कर लो। चलो करते हैं चार भुजाएं, चार भुजाएं पहले ज्ञात कर लेते हैं। सबसे पहली जो भुजा है दोस्तों वो कौन सी है, AB। AB भुजा कैसे ज्ञात करें कि x में से x घटा दो, AB ने ना, तो x में से x घटाया 3 माइनस 6 कर लेंगे स्क्वायर, फिर y में से y घटा लो, 4 माइनस 7 हो जाएगा स्क्वायर। ठीक है, फिर पूरे के ऊपर क्या लगाना है दोस्तों, रूट। 3 में से 6 कितने बच गए, माइनस के 3, माइनस के 3 बचेंगे, वर्ग करेंगे तो प्लस का कितना आ जाएगा दोस्तों, 9। 4 में से 3 गया 7 गए, क्या बच गए, माइनस के 3। वर्ग करेंगे माइनस के 3 का तो कितना आ जाएगा दोस्तों, 9, और रूट में आ जाएगा कितना दोस्तों, 18। अगर आप इसे और सरल कर सकते हो तो कर लें, अगर नहीं कर पाते हो तो आगे करने की जरूरत नहीं है, लेकिन हम इसे आगे सरल करेंगे। क्यों? क्योंकि हमें पता है कि भाई रूट उसका निकाल सकते हो जो किसी का वर्ग हो, ये वर्ग नहीं है। लेकिन एक बात यह है दोस्तों कि जब कोई वर्ग ना हो लेकिन फिर भी आपको लगे कि हम इसको गुणा में तोड़ सकते हैं और ऐसा तोड़ेंगे कि भाई वापस 18 होना चाहिए और उन दोनों में एक संख्या वर्ग होनी चाहिए। कब? जब ये वर्ग ना हो फिर भी रूट निकालने को बोला जाए तो इसके गुणा में दो टुकड़े करो जिसमें से एक वर्ग होना चाहिए, दूसरा वर्ग नहीं है तो भी चलेगा। तो अब देखते हैं हम, 9 दूनी 18 है, 9 वर्ग है तो वर्ग का वर्गमूल करेंगे, मतलब 9 का वर्गमूल कितना हो जाएगा दोस्तों, 3, ये 2 वैसे का वैसा, और पीछे लिखेंगे मात्रक या इकाई। तो दोस्तों AB का जो मान है वो कितना आ गया, 3√2 मात्रक। यानी ये होगी क्या, इस वर्ग की या जो भी चतुर्भुज है प्रश्न के अंदर उसकी एक भुजा हमने ज्ञात कर ली है AB। ठीक है, अब दूसरी करते हैं, AB के बाद कौन सी भुजा है, BC। चलिए BC भी ज्ञात कर लेते हैं। अपना काम वही रहेगा, जो जो बिंदु है उसमें x में से x घटा लो। चलिए 6 में से 9 चला गया, फिर स्क्वायर करेंगे, फिर y में से y घटा लो, 7 माइनस 4 स्क्वायर करेंगे। तो हमने क्या देखा, 6 में से 9 गए, क्या बच गए, माइनस के 3। तो जैसे ही वर्ग करेंगे, BC का देखिए मान क्या आता है, BC का मान ये आ जाएगा। देखिए यहाँ बच गए माइनस के 3, वर्ग कर लिया क्या हो गया 9। यहाँ देखिए 7 में से 4 गए 3, 3 का वर्ग कर लो 9, वही अपना 9 और 9 कितना हो जाएगा दोस्तों 18। वापस हम 18 को सरल करेंगे ये आएगा, इसे सरल करेंगे ये आएगा, तो हम डायरेक्ट लिख देते हैं दोस्तों 3√2 मात्रक। ये किसका मान आ गया दोस्तों, BC का मान। यानी एक भुजा AB कर ली, अब भुजा कर ली BC, अभी तक दो भुजा हुई है। यहाँ पे चतुर्भुज में चार भुजाएं होती है, AB हो गई, BC हो गई, अगली भुजा करेंगे दोस्तों हम वो करेंगे कौन सी, CD। अब वही अपना काम, C और D है ना, तो वही काम, x में से x घटा लो, 9 में से 6 वापस स्क्वायर, फिर 4 में से 1 चला जाएगा, ये हो जाएगा वापस स्क्वायर, ये CD, हाँ 9 में से 6 गए, कितने बच गए दोस्तों 3, 3 का जैसे ही वर्ग करेंगे कितना हो जाएगा दोस्तों 9, 4 में से 1 गया 3, 3 का वर्ग 9, 9 और 9 हो जाएगा 18, 18 के करेंगे इसी प्रकार से टुकड़े निकालेंगे वर्गमूल, तो हो जाएगा दोस्तों कितना 3√2 मात्रक। ये एक और भुजा ज्ञात कर ली। अब देखिए AB भुजा हो गई, फिर BC भुजा हो गई, फिर CD भुजा हो गई, अब एक अंतिम भुजा है वो कौन सी, पहले बिंदु से सीधा अंतिम बिंदु तक। ध्यान रखिएगा पहले बिंदु से सीधा अंतिम बिंदु तक भी भुजा है, तो कौन सी भुजा बन गई दोस्तों, ये AD भुजा। अब AD भुजा ज्ञात कर लेंगे। अब AD के अंदर वही अपना काम, x वाले में से x वाला घटा दो, 3 माइनस 6 का स्क्वायर प्लस 4 माइनस करेंगे दोस्तों कितना 1 स्क्वायर, तो AD का मान कितना देखिए यहाँ पे आएगा माइनस का 3, वर्ग करेंगे 9, 4 में से 1 गया 3, 3 का वर्ग करेंगे 9, भाई वापस AD का मान कितना 9 और 9 18, उसी प्रकार से आगे ज्ञात कर लेंगे। ये हो गया दोस्तों 3√2 मात्रक। अब समझिएगा, जैसे ही आपने ये दूरी सूत्र का प्रयोग करके यहाँ पे चार दूरियां जो इस चतुर्भुज की क्या है दोस्तों भुजाएं, चारों भुजाओं के बारे में हम क्या देखते हैं कि यहाँ चारों का जो मान आया है वो चारों का मान कैसा आया है, समान। अब ध्यान समझिएगा, जब किसी चतुर्भुज के अंदर चारों भुजाएं समान हो तो वो वर्ग भी होता है और वो सम चतुर्भुज भी होता है। ध्यान रखिएगा, वर्ग भी होता है और सम चतुर्भुज भी होता है। अब यहां अभी तक हम ये नहीं कह सकते कि हाँ चंपा कह रही है वर्ग और ये वर्ग हो गया, नहीं दोस्तों, क्योंकि वर्ग और सम चतुर्भुज दोनों के अंदर चार भुजाएं बराबर होती है। इसमें चार भुजाएं बराबर है तो ये अभी तक वर्ग भी है, अभी तक ये सम चतुर्भुज भी है, दोनों में से कोई भी हो सकता है। इसीलिए हम क्या ज्ञात करेंगे दोस्तों, अब विकर्ण ज्ञात करेंगे। ध्यान रखिएगा, अब हम करेंगे विकर्ण, क्योंकि वैसे तो कोण का पता लगाया जाए तो भी हम वर्ग और समचतुर्भुज बता सकते हैं, लेकिन निर्देशांक ज्यामिति कोण ज्ञात नहीं कर सकती। हम ज्ञात करेंगे दोस्तों क्या, विकर्ण। अब विकर्ण कौन सा होगा देखिए, अब ध्यान समझिएगा, विकर्ण कैसे करें तो लगातार हमने जो लिखा है उसमें जैसे हम ए से बी तक गए, पहले से दूसरे पे भुजा बन गई, दूसरे से तीसरे पे भुजा बन गई, तीसरे से चौथे पे भुजा बन गई, पहले से अंतिम आए तो भी भुजा ही बनेगी। तो विकर्ण कैसे, पहले से इस अगले वाले को छोड़कर अगर आप अगले पे जाओगे, यानी ए से सी पर एक बीच में छोड़ दो, अगर पहले से अंतिम तक गए तो भुजा, लेकिन पहले से बाद में दूसरे को छोड़ के आप जाओगे वो विकर्ण होगा। ए से सी तक गए, ये क्या बन गया दोस्तों, विकर्ण ए सी, यानी ए वाले और सी वाले को देखो और वही काम शुरू। 3 माइनस 9 यानी एक्स वाले में से एक्स वाला घटा लो, ये हो जाएगा स्क्वायर। वापिस वाई वाले में से वाई वाला घटा लो और हो जाएगा दोस्तों स्क्वायर। ये लगा दो रूट। ए सी ज्ञात कर लेते हैं, यहां कितना आएगा माइनस के 6, वर्ग करेंगे कितना आ जाएगा दोस्तों 36, माइनस का 6 था, वर्ग के बाद वो प्लस बन जाएगा, वापस प्लस। 4 में से 4 गए 0, 0 का वर्ग करो 0 ही आएगा। वही काम शुरू करो, 36 में 0 को जोड़ा, क्या आया दोस्तों 36। अब वर्गमूल निकाल सकते हैं क्योंकि 36 एक वर्ग संख्या है, पूर्ण वर्ग संख्या है, तो वर्गमूल कितना आ जाएगा दोस्तों 6 मात्रक। ये हमने एक वर्ग विकर्ण है वो ज्ञात कर लिया है AC। अब देखिए ए और सी को मिलाया, विकर्ण बन गया। वापस देखिए बी बीच में छोड़ दो, सी को और डी को मिला दो, बी और डी को मिलाएंगे, ये भी क्या है दोस्तों एक विकर्ण। चतुर्भुज के अंदर चार विकर्ण हो, सॉरी दो विकर्ण होते हैं, चार भुजाएं होती है, तो चार भुजाएं कर ली। अब दूसरा विकर्ण ज्ञात करते हैं, बी और डी है ना, तो वही काम अपना वही काम करते हैं भाई। चलिए 6 माइनस 6 का करेंगे वर्ग, 7 माइनस 1 का कर लेंगे वर्ग। वाई वाले में से वाई वाला घटाया, एक्स वाले में से एक्स वाला घटाया, 6 में से 6 गया 0, 0 का वर्ग 0, 7 में से 1 गया 6, 6 का वर्ग कितना हो जाएगा दोस्तों 36, 0 और 36 कितना हो जाएगा 36 हो जाएगा। यानी BD का मान यहाँ पे रूट 36 यानी कितना हो जाएगा दोस्तों 6 मात्रक, क्योंकि ये भी एक पूर्ण वर्ग संख्या है। पूर्ण वर्ग संख्या को हम वर्गमूल करेंगे तो कितना आ जाएगा दोस्तों 6 मात्रक। अब हमने यहाँ क्या देखा कि चार भुजाएं की चारों भुजाएं बराबर। अब दो जो विकर्ण ज्ञात किए, AC का मान 6 मात्रक, BD का मान 6 मात्रक, मतलब चार भुजाएं आपस में बराबर है, दो विकर्ण आपस में बराबर है। अब सोचिए कौन सी आकृति होगी, तो यहां पे निश्चित हो गया कि भाई चार भुजाएं हैं वो बराबर, कौन कौन सी, AB बराबर CD बराबर BC बराबर CD बराबर AD, चार भुजाएं कैसी है बराबर, ठीक है। और विकर्ण कौन कौन से हैं, AC और BD, ये भी क्या है दोस्तों बराबर। अगर ऐसा होता कि चार भुजाएं बराबर होने के बाद विकर्ण बराबर नहीं होते तो ये समचतुर्भुज हो जाता दोस्तों, लेकिन अब यहाँ पे ये वर्ग है, हम लिखेंगे ये वर्ग है, मतलब कौन सही हुआ दोस्तों, यहाँ चंपा की बात सही है। ध्यान रखिए दोस्तों, जो चंपा ने कहा था उसकी बात क्या है, बिल्कुल सही है। यहाँ चंपा की बात सही है क्योंकि चंपा ने बोला था कि भाई ये वर्ग है, और यहाँ पे हमने पता लगाया तो हमें पता चला कि ये बिल्कुल वर्ग है, मतलब चंपा की जो बात है वो बिल्कुल सही है, यानी चमेली को इससे सहमत होना चाहिए कि हाँ भाई ये वर्ग है। लेकिन यहाँ पे चंपा की बात बिल्कुल सही हो गई। ये अपना पांचवा प्रश्न है वो कंप्लीट हो गया। अब दोस्तों करते हैं छठा प्रश्न। तो चलिए दोस्तों छठा प्रश्न शुरू करते हैं। छठे प्रश्न में यह पूछा गया है कि भाई निम्नलिखित बिंदुओं से या बिंदुओं द्वारा कौन सा चतुर्भुज बन रहा है या चतुर्भुज का प्रकार बताइए। यदि प्रकार है तो बताना है और फिर हमें अपने उत्तर के लिए दोस्तों कारण भी देना है। तो पांचवा जिस प्रकार से हमने प्रश्न किया था कि सबसे पहले वहां पे नाम था चतुर्भुज का, या नाम नहीं है दोस्तों, तो हम अपने मन से लिख देते हैं A B C D P Q R S, जैसा आपका मन करे, ठीक है। अब इन चारों बिंदुओं से लेकर चतुर्भुज का प्रकार बताना है, वही अपना काम। सबसे पहले हम दोस्तों प्रयोग करेंगे किसका, दूरी सूत्र का। जब भी त्रिभुज या चतुर्भुज का प्रकार पूछा जाए आपको दूरी सूत्र का प्रयोग करना है, जो दो बिंदुओं के बीच में दूरी कर सकता है ज्ञात, मतलब भुजा ज्ञात कर सकता है, ठीक है। उसमें क्या होता है कि दोनों बिंदुओं में के अंदर क्या करना दोस्तों, x में से x वाला मान घटा लो, फिर दूसरे बिंदु में या पहले बिंदु में जो y वाले मान है उनका भी इस प्रकार से अंतर ज्ञात कर लो, फिर उनका वर्ग कर लो, ऊपर लगा दो रूट। ये दूरी सूत्र है। सबसे पहले दूरी सूत्र के अंदर हम करेंगे दोस्तों क्या, चतुर्भुज में पूछा जाए तो चार भुजाएं और दो विकर्ण ज्ञात करेंगे, और यदि त्रिभुज पूछा जाए दोस्तों तो केवल तीन भुजाएं ज्ञात करने से हमें त्रिभुज का प्रकार है वो आसानी से पता चल जाता है। चलिए सबसे पहले भुजा करते हैं दोस्तों, कौन सी, ए बी भुजा। ए बी भुजा के अंदर वही अपना काम, सबसे पहले एक्स वाले में से एक्स वाला घटा लो। एक्स वाला मान क्या है दोस्तों, माइनस का 3, घटाने के लिए लगाएंगे माइनस का, माइनस लगाएंगे दोस्तों, और आगे फिर एक्स वाला मान क्या है दोस्तों 3, ये लिख देंगे वर्ग। वही काम अपना वापस, वाई वाले में से वाई वाला घटा लो, 5 माइनस 1। अब यहां देखिए -3 -3 कितने हो गए दोस्तों, माइनस के 9, और वर्ग करेंगे ये हो जाएगा दोस्तों 81, ठीक है। 5 में से 1 गए कितने हो गए दोस्तों 4, 4 का वर्ग करेंगे कितना हो जाएगा दोस्तों 16, ऊपर लगा है रूट। जैसे ही इनका योग करेंगे दोस्तों ये योग हो जाएगा दोस्तों 97 और ऊपर लगा है रूट। अब दोस्तों देखिए 97 जो लिखा है यहाँ पे हम देख सकते हैं कि भाई ये 97 है और 97 किसी का वर्ग नहीं है और हम इसका वर्गमूल नहीं निकाल सकते, और नहीं निकाल सके तो सकते हैं तो इसको वैसे का वैसा ही छोड़ देते हैं, क्योंकि अभी हमने बताया था कि अगर आप इसको वर्गमूल निकाल सकते हो तो निकाल लो, नहीं निकाल सकते तो इसके टुकड़े कर दो, ठीक है, ताकि आप इसके टुकड़े करने के बाद टुकड़े भी ऐसे कि दोनों में से एक वर्ग होना चाहिए, इसके ऐसे टुकड़े भी संभव नहीं है गुणा में जिसमें से कोई एक वर्ग हो, इसलिए हम इसको यहीं पे छोड़ देते हैं। बढ़ते हैं आगे, ए बी भुजा के बाद कौन सी भुजा दोस्तों, बी सी भुजा। वही काम, एक्स वाले मान में से एक्स वाला मान घटा लो, 3 में से 0 घटा दिया, ये स्क्वायर आ गया दोस्तों। फिर वाई वाले मान में से वाई वाला मान घटा लो, ये आ गया स्क्वायर। BC का मान कितना देखिए, 3 में से 0 गया 3, 3 का वर्ग कर लो 9, ठीक है। 1 माइनस 3 किया माइनस के 2, माइनस 2 का वर्ग करेंगे दोस्तों कितना आ जाएगा 4। वही अपना काम वापस, BC का मान रूट के अंदर 13, हम इस 13 के टुकड़े नहीं कर सकते, ना 13 का वर्गमूल कर सकते हैं क्योंकि 13 वर्ग संख्या नहीं है, टुकड़े नहीं कर सकते क्योंकि ये अभाज्य संख्या है, तो टुकड़े नहीं कर सकते, इसको यहीं पे छोड़ दो। अब देखिए AB का मान रूट में 97, BC का मान रूट में 13, चलिए अच्छी बात है, दो भुजाएं हो गई। अब करते हैं तीसरी भुजा कौन सी दोस्तों, CD। CD में वही अपना काम, जिन जिन बिंदुओं को आपने लिया है उन्हीं बिंदुओं के अंदर x में से x घटा लो, 0 माइनस, घटाने के लिए क्या लगाया माइनस, जैसे ही अगला x का मान देखा वो भी किसका, माइनस का, सूत्र में माइनस, फिर अगला मान भी माइनस आ गया, क्या लिख देंगे दोस्तों, प्लस, और ये हो जाएगा 1, ये वर्ग। वापिस वही काम अपना, y वाले में से y वाले घटा दो 3, सूत्र के अंदर क्या लगाया दोस्तों हमने, माइनस, जैसे ही y का मान आया वो भी माइनस का, तो ये माइनस आगे और आएगा तो प्लस लगा दो, सीधा ये 4 है ही, और ये वर्ग दोस्तों CD, ये देखिए 0 और 1 1 हो गया, 1 का वर्ग 1, 3 और 4 7, 7 का वर्ग कितना हो गया दोस्तों 49, वही अपना काम, रूट में कितना जाएंगे दोस्तों 50। अगर आप इसके और कर सकते हो टुकड़े तो कर लें, और नहीं कर सकते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। जैसे ही हमने तीन भुजाएं ज्ञात की, ध्यान से समझिएगा दोस्तों, AB का मान √97, BC का मान √13 और CD का मान √50। अभी तक देखिए कोई भी भुजा समान नहीं है। हमने जो आपको चतुर्भुज के चार प्रकार बताए थे उन चारों में पहला जो था आयत और समांतर चतुर्भुज, वहां पे कंडीशन थी कि सम्मुख भुजाएं बराबर लेकिन विकर्ण बराबर नहीं। फिर वर्ग था, चारों भुजाएं बराबर, एक वर्ग के अंदर विकर्ण बराबर थे, और समचतुर्भुज के अंदर विकर्ण बराबर नहीं थे। यहां हमने क्या देखा, तीन भुजाएं ज्ञात कर ली, अभी तक तीनों में से कोई भी समान नहीं है। तो अगर आप चाहो तो एक और भुजा ज्ञात कर लो चौथी, अगर आप नहीं करना चाहो तो यहीं पे बता सकते हो दोस्तों कि भाई तीन भुजाएं हैं और तीनों में से कोई बराबर नहीं आया, मतलब इसमें कोई चतुर्भुज नहीं है, ध्यान रखिएगा। चलिए कर देते हैं अंतिम कि भाई एडी भुजा को भी कर लीजिए ज्ञात। चलिए एडी ले ली, वही काम अपना वापिस, x वाले मान में से x वाला घटा लो, -3 करेंगे आगे, माइनस का 3 तो है ही, सूत्र में लगाया माइनस, इसमें x वाला मान किसका है दोस्तों, प्लस का, क्योंकि ए और डी वाला लेंगे, ठीक है, ऊपर आ जाएगा स्क्वायर, और y वाले मैंने वैसे घटा दो 5, फिर करेंगे दोस्तों माइनस, अगला मान माइनस का आ गया, सूत्र में माइनस, अगला मान माइनस का प्लस हो जाएगा, ये स्क्वायर, -3 प्लस 1 -2, -2 का वर्ग 4, 5 और 4 9, और 9 का वर्ग दोस्तों 81, 81 और 4 कितने हो जाएंगे दोस्तों 85, 85 के ऊपर रूट लगा है और रूट निकाल नहीं सकते तो इसको भी यहीं पे छोड़ देंगे। अब हम देखते हैं कि चारों भुजाओं में से कोई भी भुजा बराबर नहीं है। अगर चारों बराबर होती तो वर्ग हो सकता था, समचतुर्भुज हो सकता था, सम्मुख भुजाएं बराबर होती तो आयत हो सकता था, समांतर चतुर्भुज हो सकता था, लेकिन यहां पे कोई बराबर नहीं है। तो हम लिखेंगे कि भाई यहां कोई भी भुजा परस्पर समान नहीं है, अतः इसमें कोई विशेष चतुर्भुज नहीं है। क्योंकि दोस्तों हम इसमें यह नहीं बता सकते कि ये चतुर्भुज ही नहीं है, चतुर्भुज तो हो सकता है क्योंकि हमने चार भुजाएं ज्ञात की है, भुजाओं के कुछ न कुछ मान आए हैं तो पता नहीं, लेकिन चतुर्भुज तो हो सकता है, लेकिन वो कौन सा चतुर्भुज है ये हमें पता नहीं है। तो हम यह लिखेंगे कि भाई हमने जो चार पढ़े हैं इनमें से तो कोई विशेष चतुर्भुज इसके अंदर नहीं है। तो दोस्तों हमने छठे प्रश्न का केवल दूसरा किया है, छठे का जो पहला और तीसरा है दोस्तों वो हमें पांचवें प्रश्न की तरह और इस प्रश्न की तरह ही करने हैं। अब इसमें हमने विकर्ण क्यों नहीं ज्ञात किए, क्योंकि हमें आवश्यकता ही नहीं थी विकर्णों की, हमने भुजाओं से ही पता लगा दिया कि इसमें कोई विशेष चतुर्भुज नहीं है। लेकिन ध्यान रखिएगा दोस्तों, जब भी आपको उन भुजाओं में सम्मुख भुजाएं बराबर या फिर चारों भुजाएं बराबर दिखे तो आपको उनमें विकर्ण भी इसी प्रकार से दूरी सूत्र के प्रयोग से करने हैं और वो करने के बाद आप उन चारों चतुर्भुजों के प्रकार में से कोई एक चतुर्भुज का प्रकार है वो आसानी से बता सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों आज की जो ये वीडियो है हम वो यहीं पर समाप्त करते हैं। ये वीडियो आपको कैसी लगी ये हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा और अच्छी लगी तो लाइक और शेयर कर दें। दोस्तों एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए और हमारी वीडियोस को लगातार देखने के लिए। लेकिन अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन जरूर दबाइएगा ताकि जब भी इस प्रकार के इंटरेस्टिंग वीडियो हम आपके लिए लेकर आए नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो इसी प्रकार के इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए जुड़े रहे हमारे साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।